आडी शर्मा सलूशन देख रहे हैं, क्लास 12 है, चैप्टर 3 बाइनरी ओपरेशन वी एस एक्यू, याने की वेरी शॉर्ट एंसर क्वेस्टिन्स पहला क्वेस्टिन्स है, राइट दी आइन्टिटी ऐलिमेंट फॉर्ड बाइनरी ओपरेशन स्टार अन दी सेट आर जीरो इसका मतलब होता है कि जिते भी नॉन जिरो रियल नंबर्स हैं, रूल क्या दिया है, ए स्टार बी बराबर ए बी बाइ टू, आपको इसमें आइन्टिटी ऐलिमेंट निकालना है, आइन्टिटी ऐलिमेंट क्या होगा, इस सेट से ही आएगा, ए बी भी इसी सेट से तो यही ए वापिस आजाना चाहिए, तो यह ए स्टार ए अगर इसके इस रिफरेंस से देखा जाए तो क्या बनेगा, ए इन्टू बी बाइ टू, अब बी की जगा हम ए कर देंगे, क्यों, क्योंकि यहाँ पर ए है, अब क्या हो जाएगा इसमें, ए बराबर टू होगा, ए यह कैंसल हो जाएगा, टू इधर जाएगा, तो आपका यह आइन्टिटी ऐलिमेंट टू आ गया इसमें, नेक्स्ट क्वेशन है, अज़र यह ध्यान रखेगा कि यह जो क्वेशन है, और इसके एक क्वेशन और आ रहा है, कई सारे एडिशन में, क्वेशन नमर्ट 14, यह जैसे हैं, मतलब डूप्लिकेटेड है, इसलिए इसको एक ही बार किया जाएगा, अगर दिखा जाए तो पूरी एक्सराइज में, जो एडिशन है, इस एडिशन पर मैं बात कर रहा हूँ, उसमें 21 क्वेशन है, लेकिन यह दो डूप्लिकेटेड है, तो BC होगा, तो क्वे है, 4 का, इसका निकालना है, 4 का inverse निकालना है, कैसे निकलेगा, पहले तो हम यह देखेंगे कि inverse निकालने के लिए हमको identity element चाहिए, यह इनिकालने के लिए E चाहिए, E कैसा है, A स्टार E करेंगे, तो A वापिस आ जाना चाहिए, इसमें रख देते हैं, A प्लस B की जगा E र अब, हम बात करेंगे inverse की, inverse का मतलब यह होता है, हमको निकालना है 4 का inverse, तो 4 के inverse, 4 का जब operate करेंगे, इसके साथ, इस identity element के साथ, तो हमारे पास क्या होना चाहिए, नहीं, B के साथ, कोई B दे लिए, तो हमारे पास identity element आना चाहिए, यह आपका minus 2 हो गया, और 4 star B कैसे करेंग तो 4 प्लस B प्लस 2, ऐसी करेंगे न, 4 का operation जब B के साथ करेंगे तो identity element आना चाहिए, identity element हमने negative 2 रख दिया, तो यहां से B कितना निकल के आएगा, यह जाएगा 2, negative 2, negative 2, basically minus 6 यहाँ पर जाएगा, तो B हो गया minus 8, इसके inverse हो, अगला है define a binary operation on a set, तो binary operation का आपको definition देना है, तो पहली चीज़ में आती है आपका non empty set, यह लिखना ज़रूरी है, non empty set मतलब कोई भी set आप ले ले, a, इसमें कोई न कोई content होना चाहिए, तभी तो आप निकाल पाएंगे, इससे value और कर पाएंगे, तो पहला तो यह non empty set होना चाहिए, दूसरा यह है binary operation, ऐसे हम define करते हैं, किस पे, इस set a पे, binary operation किस पे define होता है, इस set पे, और तीसी चीज़ जो होती है, कैसे define करते है, a star b, और यह हम बताएंगे कि a भी यहां से आ रहा है, b भी यहां से आ रहा है, तो यह आपको लिखना पढ़ेगा, a और b, both belong to a, इसी set को belong कर रहे है यह लिखना पढ़ेगा, और उसके बाद, चौथा point, वैसे यहां भी लिख सकते थे, चौथा important point है, कि जब हम a और b इस set से लेंगे, जो कि non empty set है, और in value पे operation करेंगे यह वाला, तो यह जो value आएगी, यह total जो value आएगी, यह भी इसी set को belong करनी चाहिए, यह चार चीज़ आ define commutative binary operation on a set, अगला जो question है, वो है, define associative binary operation on a set, तो हम क्या करेंगे, अभी हमने binary operation के बारे में समझ लिया, commutative का मतलब यह होता है, simply, ऐसा आपकर हमने set ले लिया, ठीक है जी, और हमने इसमसे a और b value ले ले ले, तो a के साथ operation जो b करेंगे, वो बरावर होना चाहिए, बी operation a के बरावर होना चाहिए, बस कितना लिखना है आप, जिसमें a और b क्या है, a और b belong करेंगे set को, a को, a को बताना है कि आपको non empty set होगा, तो यह a और b, यह जो पहली चीज़ आपको दी गई है, उसमें पहले बताना पढ़ेगा, यह binary operation है, binary उसी जी जो आपको लिखनी वो यह है, a star b और b star a बरावर होने चाहिए, अगर यह बरावर है तो हम कहेंगे community है, इसी तरीके से जो पाचवा है आपका, define an associative binary operation होना set, associative binary operation में, पहले आप binary operation बताएंगे, जो कि अभी मैंने आपको पिछरे question और तीसरे सवाल में बताया, यह तो आपको लिखना है, associative में मैं आपताएंगे कि अगर एक set a है, non empty set, और उससे हमने तीन value निका ली, a, b, c, यह तीन value निका ली, बहुत सारी value हो सकती है, हमने कोई तीन value निका ली, और यह जो binary operation defined है, इस set में, a में, अगर हमने इस तरीके से लिखा, आप, पहले हमने a, b, को कर लिया और उसके बाद हमने b, c, को कर लिया, मतलब पहले a, b, को किया, फिर c के साथ operate किया, यह पर हमने b, c, को किया, फिर a के साथ operate किया, अगर यह दोरों बराबर आ जाते हैं, इसका मतलब यह, associative है, यह लिखना है, अगला सवाल है write the total number of binary operation on a set consisting of two elements अब आपके पास एक set A है जिसमें दो element है मैंने लिज़े आपका A और B ही है आपको निकालना है कितने total number of binary operation होंगे इसमें पहली चीज़ तो यह है कि इसका उत्तर है n की power n square अभी आया कहा से यह आया इस तरीके से है कि जब भी हम एक binary operation define करते हैं वो ऐसे define करते हैं binary operation ऐसे define करते हैं कि binary operation such that यह set A यह into है ऐसे करते हैं मतलब हम यहां से A लेंगे यहां से B लेंगे इन पर operation करेंगे और जो result आएगा वो भी इस A को आएगा जो भी result आएगा तो जो हम यह ले रहे है अब मालीजे इस A में हमारे n values है अभी तो दो हैं दो का करके दिखाता हूँ लेकि जनरलाइस कर रहा हूँ इसमें अगर मालीजे कितने हैं n values है यह n होगा यह n होगा तो n cross n कितना होगा इसमें n square होगा यहाँ पर कितने होगे n क्योंकि A ही है अब आप जानते हैं कि हम जब कुछ A और B सेट लेते हैं इसको हम कहते हैं domain इसको कहते हैं co domain इसमें अगर n value है इसमें m value है total operation कितने हो जाएंगे m की power n यानि कि co domain की power domain यहाँ co domain कितना है now n और co domain कितना है n square n की power n square यह ऐसे आया है यह इसका explanation है अब हम आते हैं अपने set हमारे पास एक set है जिसमें 2 values हैं आपको यह अंदर क्या है कुछ नहीं यह x y भी हो सकते हैं इसको नहीं देखना है आपको देखना है कि यहाँ पर दो values है है न n की power n square यह एक 2 की power 2 square 2 की power यह का आप 4 हो गया 2 की power 4 होता है 16 यह इसका उतर हो question number 7 में है write the identity element of the binary operation star defined on a set R of real number by the rule real number है rule भी दिया है आपको rule है a star b बराबर 3 a b by 7 इसके जी आपको identity element निकालना है identity element निकालने का क्या तात परे है जब भी आप किसी भी value को ले और identity element के साथ operate करें यही value आ जाने चाहिए दुबारा तो यहाँ पर हम a star b 3 a b by 7 है a star e क्या होगा 3 a b की जगा ही रख दिजए दिक इसके बराबर हो जागा a के बराबर तो यह हो जाएगा हमको इसमें e निकालना है e हो जाएगा a into 7 by 3 यह cancel होगा आपका 7 by 3 होगा 7 by 3 आपका identity element होगा सवाल संख्या 8 है आपकी और इस 8 में दिया हुआ है let's start with the binary operation on set of all non-zero real numbers given by a star b equals ab by 5 for all ab belongs to r minus 0 तो पहली चीज़ यह है कि r minus 0 पर बात हो रही है बदर 0 नहीं आएगा real number सारी हो सकते है 0 नहीं आएगा और आपको कहा गया है कि a star b यह है आपका ab by 5 write the value of x given by तो इसे दिया हुआ है 2 star x star 5 equals 10 तो a star b क्या है ab by 5 x star 5 क्या होगा a b by 5 x 5 x by 5 अब इससे तो अटा दीजिए तो 2 star x आ गया है 2 star x क्या होगा ab by 5 में 2 into x by 5 तो किसके बरावर है 10 के बरावर है x हो जाएगा 10 into 5 by 2 2 5 is the 10 x हो गया आपका 21 question number 9 है write the inverse of 5 under multiplication modulo 11 inverse निकालना है देखिए इसको करना कैसे है मैं यहां answer तो आपको बता दूँगा देखिए करना इस तरीके से है inverse of 5 under multiplication modulo 11 पहले तो आपको इसको निकालना है multiplication यानि की आपका multiplication sign आना चाहिए ऐसे और यह 11 तो जब यह x 11 करेंगे आप तो यहां पर आपको set जो लिखना पड़ेगा वो लिखना पड़ेगा यहां पर आपको set जो लिखना पड़ेगा अब यह इस तरीके के question हम पिछले exercise में कर चुके हैं तो इसका मैं direct आपको answer बताऊंगा कैसे आएगा यह आपको निकालना है inverse of 5 5 का inverse निकालना है तो यह देखना है 5 का inverse निकालना है तो पहले आपका identity element निकालना होगा क्योंकि यह multiplication है तो सीधी सी बात है 1 हमारा क्या होगा identity element होगा यह हम जानते है multiplication में 1 आता है और यही अगर plus 11 होता तो आपका जो e होता हो जिरो हो जाता तो हमारा identity element तो 1 होगा अब आपको देखना है 5 की रूमें ऐसा कौन सा आएगा और इसका operation बता देता हूँ operation कुछ इस तरीके से है कि a star b इसमें a star है आपका into 11 b जो भी value multiply होके आएगी उसका आपको modulo 11 निकालना है modulo 11 जो होगा वो 1 आना चाहिए यहाँ पर clear ऐसा कौन सा होगा तो आप इसको देखिए यह यह 5 है और यह 9 है तो मैं इसको करता हूँ 5 into 11 9 कितना आया finance of 45 अब मैंने क्या है modulo 11 निकालना है 11 से divide करिए 45 को 11 4 जो 44 हो गया ठीके जी 11 44 जो हो गया और 1 आया है आप तो 5 और 9 में आप यहाँ पर देखेंगे जब पूरा table बना लेंगे यहाँ वन आएगा इसी तरीकी से 9 और 5 में देखेंगे आप तो भी आपका यहाँ पर 1 आएगा तो जब हम 5 का operation करते हैं 9 के साथ identity element आ जाता है 1 इसका अधा 5 का inverse क्या हुआ 9 हुआ 9 है इसका हुआ question number 10 है define identity element for a binary operation defined on a set तो identity element क्या होता है सबसे पहले बताएंगे कि आपका एक set A है ठीके जी उसके बाद हम एक star एक binary operation define करेंगे इसमें और फिर उसके बाद एक element जो इस set का होगा इस element इस set का होगा और वो इस element माली जो A है दूसा element जो इसी set का होगा उसके साथ ये binary operation जब करेंगे तो यही element दुवार आ जाना है याने आप बताएंगे A भी belong करता है A को ठीक है तो इस E भी belong करेगा इस A को और ये operation होगा A आना है तो यही A वापिस आ जाना है आप ये भी कह सकते हैं यहां से हम B ले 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 तो B के साथ operate जब इस E को करेंगे तो B आ जाना चाहिए यानि कि जो element से के साथ operation करेंगे वो आ जाना चाहिए तब हम इसको चाहिए identity element जान रखेगा identity element नॉर्मल E plus में 0 होता है और multiplication के case में 1 होता है तो इसमें यह हम औरडी कर चुके है इस तरीके के सवाल में आपको थोड़ा idea जरूर दे दूँगा idea यह है कि आपको multiplication 10 तो multiplication 10 यह लिख दीजे set क्या दिया हुआ आपको set आपको दिया 2, 4, 6, 8 2, 4, 6, 8 ऐसे लिखेंगे 2, 4, 6, 8 ऐसे लिखेंगे अब मैं यह value कैसे आ रही है बता देता हूँ चलिए कोई example लेते हैं 4 और 6 का तो 4 और 6 का module कर रहे हैं 4 और 6 का module करेंगे लेकिन यह x 10 करेंगे करना क्या है कि 4 और 6 को multiply करना है 24 आ गया अब 10 के साथ divide करना और remainder निकालना है यानि कि 10 के साथ 24 को divide करेंगे और उसके बाद हम module लेंगे तो 10, 2 सा 20 remainder के इतना होता है 4 तो 4 रखेंगे आप यह देखें 4 रखेंगे तो बता दें 8 और 6 ले लेते हैं 8 इंटू 10 6 और जो 8 और 6 का होगा वोई 6 और 8 का होगा ध्यान रखेंगे जैसे हमने 4 और 6 लिया ना या 6 और 4 का देखेंगा ये भी 4 ही आएगा एक बार compute करना है दो जगा लिख देना है तो 8 जब operate करेंगे 6 के साथ तो 6,8 और 48 हो गया अब इसको 10 से divide करें अभी इंटर ले जिए 10,4 और 40 आठ रिमेंटर आ रहा है तो जब 6 और 8 को या 6 और ये वाल 8 को करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर यहाँ पर भी 8 आ रहा है और इस जगा पे भी आपका 8 आ रहा है यहाँ पर जब देखेंगे यहाँ पर ले रहा है